आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने फोटो देखकर समझ गए होंगे कि आज हम लोग किसके बारे में बात करने वाले हैं, किसकी कहानी देखने वाले हैं। आज हम लोग बात करेंगे केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री pinarayi vijayan के बारे में। इन्हें कई लोग पिनैन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, पिनरई के नाम से भी जानते हैं। कुछ और पिक्चर आप लोग देख लीजिए। ये आप देखिएगा विजयन साहब का परिवार है और आप देखिए इनकी जो पार्टी है सीपीआईएम, उसका चुनाव चिन्ह आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। एक बार आप लोग केरल को देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे केरल देखने को मिलेगा। तिरुवनंतपुरम इसकी राजधानी है। इसकी सीमा कर्नाटक तमिलनाडु से लगती है। एक नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 140 सीटें हैं, राज्यसभा में 9 सीटें हैं, लोकसभा में 20 सीटें हैं। अड़तीस हजार आठ सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में आपका केरल फैला हुआ है। अगर हम लोग pinarayi vijayan के जन्म की बात करें तो 24 मई 1945 को केरल के कन्नूर जिले में एक बेहद ही गरीब हिंदू परिवार में इनका जन्म हुआ था। और देखिए जब भी हमारे देश में किसी व्यक्ति के बारे में बात करते हैं तो उसकी जाति धर्म पहले देखा जाता है, तो याद रखिए ये हिंदू धर्म से हैं, हिंदू समुदाय से हैं। इनके पिता का नाम मुंडाईल कोरान और मां का नाम कल्याणी है और वे अपने 14 भाई बहनों में सबसे छोटे थे। चूंकि इनकी घर की आर्थिक स्थिति कुछ अच्छी नहीं थी तो ये अपनी स्कूली शिक्षा खत्म करने के बाद अपने परिवार को आर्थिक रूप से सहायता करने के लिए इन्होंने कुछ समय तक हथकरघा बनाने वाली फैक्ट्री में काम भी किया है। और आप देखिए इसके बाद बारहवीं की पढ़ाई इन्होंने गवर्नमेंट ब्रेनन कॉलेज थैसरी, थैलेसरी से की है और उन्होंने अपनी स्नातक की पढ़ाई भी इसी कॉलेज से अर्थशास्त्र विषय में इकोनॉमी में पूरी की है। इनकी पत्नी का नाम कमला विजयन है जो एक सेवानिवृत्त शिक्षिका हैं। इनके दो बच्चे हैं। और इनकी अगर हम लोग राजनीतिक यात्रा की बात करें तो राजनीति में इनकी दिलचस्पी कॉलेज के ही दिनों से बढ़ने लगी थी और ये छात्र नेता हुआ करते थे और इन्होंने, इन्होंने आधिकारिक तौर पर राजनीति में प्रवेश 1964 में किए और जब इन्होंने भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी ज्वाइन की। 1968 में 24 साल की उम्र में विजयन ने केरला स्टूडेंट फेडरेशन यानी कि केएसएफ के जिला सचिव के तौर पर काम किया। बाद में इन्हें आप देखिए केएसएफ का राज्य सचिव और इसके बाद राज्य का अध्यक्ष के रूप में भी काम करने का मौका मिला। इसके बाद विजयन ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और वो धीरे-धीरे राजनीतिक रूप से मजबूत होते चले गए। क्योंकि इनका स्वभाव अच्छा था तो ये लोगों के दिलों में बसने लगे।
और इसी समय जब केरल में कम्युनिस्टों अलग अलग ठिकानों से राजनीतिक गतिविधियां का आयोजन कर रहे थे तो बहिष्कार के चलते विजयन को डेढ़ वर्ष तक जेल में भी रहना पड़ा। जेल में भी इन्हें समय काटना पड़ा। जेल से बाहर आने के बाद इन्होंने केरला स्टूडेंट कोऑपरेटिव बैंक के अध्यक्ष के रूप में काम किया। ये पहली बार 1970 में विधायक चुनकर विधानसभा गए। और मैं आप लोगों को बताऊं, विधानसभा का अगर आपको चुनाव लड़ना है तो आपकी कम से कम उम्र 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और विधायकों का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र कितनी 18 साल हो चुकी है तो आप लोगों का वोटर सूची में नाम भी जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। और ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की है और 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में आप लोगों को चुनाव आयोग का मुख्यालय देखने को मिलेगा। फिर आप देखिए इसके बाद 1977, 1991 और 1996 में भी ये विधायक चुने गए। विजयन उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ अंठानवे उस समय के केरल के मुख्यमंत्री ई के नयनार के मंत्रिमंडल में बिजली और सहकारिता मंत्री भी बनाए गए। बाद में उन्नीस सौ अंठानवे में विजयन भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के राज्य सचिव बने। इसके बाद विजयन को सन 2002 में सीपीआई एम के पोलित ब्यूरो के लिए भी चुना गया। एक दूसरे के धुर विरोधी कहे जाने वाले pinarayi vijayan और बी एस अच्युतानंदन को 26 मई 2007 को सीपीआई एम ने एक दूसरे पर सार्वजनिक टिप्पणी करने एवं पार्टी के नियमों का उल्लंघन करने पर दोनों को पोलित ब्यूरो से निलंबित कर दिया था। हालांकि बाद में pinarayi vijayan को पोलित ब्यूरो के सदस्य के रूप में बहाल कर दिया था। फिर आप देखिए 2016 में उन्होंने धर्मदोम निर्वाचन क्षेत्र से 36,905 मतों के अंतर से जीत कर जीतकर केरल के बारहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। और आप देखिए 2021 में 20 मई को उन्होंने दूसरी बार केरल के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। अब आगे का इनका किस तरह का सफर रहेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और इसके लिए रहता है कि आप लोग देश दुनिया में क्या चल रहा है ये देखते रहा करिएगा। आपके पास स्मार्टफोन है तो सबके बारे में आप लोग जानकारी रखे रहते हैं। इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं और आप सभी जानते हैं इस तरह के किसी पद पर आप लोग होते हैं तो विवाद जुड़ना स्वाभाविक सी बात है, क्योंकि पसंद करने वाले भी होते हैं और नापसंद करने वाले भी होते हैं। एन एस एन सी लवलिन केरल जल विद्युत घोटाले में विजयन को नौवें प्रतिवादी के रूप में नामित किया गया था। और कथित तौर पर आप देखिए विजयन ने 375 करोड़ की कुल लागत कर तीन जनरेटर की मरम्मत के लिए एक कनाडाई कंपनी लवलिन के साथ एक सौदा किया था। सीबीआई द्वारा प्रस्तुत एक रिपोर्ट में 21 जनवरी उन्नीस सौ दो हज़ार नौ को, जिस पर उनकी पार्टी माकपा ने राजनीति से प्रेरित होने की पुष्टि बताई थी। और सीबीआई की अगर हम लोग बात करें तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है, जिसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ में हुई थी। नई दिल्ली में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। केरल के राज्यपाल ने मामलों में विजयन पर मुकदमा नहीं चलाने की केरल कैबिनेट की सिफारिश के बावजूद प्रथम दृष्टया सबूत के आधार पर सीबीआई को विजयन पर मुकदमा चलाने की अनुमति दी थी। हालांकि 5 नवंबर 2013 को सीबीआई की विशेष अदालत ने एसएनसी लवलिन मामले में pinarayi vijayan को अपराधियों की सूची से हटा दिया।
फिर आप देखिए विजयन के साम, सामान में पांच गोलियां, सम्मान में पांच गोलियां मिलने पर, सामान में पांच गोलियां मिलने पर छब सोलह फरवरी 2007 को हवाई अड्डे सुरक्षा द्वारा चेन्नई हवाई अड्डे का हिरासत में लिया गया था। इन्हें अपने लाइसेंस की कॉपी एयरपोर्ट सिक्योरिटी को फिक्स करने के बाद उन्हें छोड़ दिया गया था ये। और विजयन फिर विवादों में के बीच फंस गए जब उन्होंने पॉल चितलापा चितलापल्ली केरल में थामार सेरी सेरी की बिशप को एक मनहूस प्राणी कहा था। और 2018 में केरल का बाढ़ प्रभावित राज्य पहले से ही प्राकृतिक अत्याचारों से जूझ रहा था, जब उन्होंने उसके मुख्यमंत्री pinarayi vijayan ने दावा किया कि संयुक्त अरब अमीरात ने भारत को 700 करोड़ की सहायता की पेशकश की थी। केंद्र ने यूएई के ऐसे किसी भी प्रस्ताव को खारिज कर दिया और भारतीय जनता पार्टी की केरल यूनिट ने विजयन ने से अपने स्रोतों का खुलासा करने को कहा था। और विजयन ने खुलासा किया कि उन्होंने एक मध्य पूर्व व्यवसायी एम एम ए यूसुफ अली से वित्त पोषण के बारे में सीखा। उन्होंने दावा किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमीरात के शासक के बीच सहायता को अंतिम रूप दिया गया था। तो ये भी देखेंगे, ये भी विवाद जुड़ा रहा है इनसे। तो ये आप देखेंगे शॉर्ट बायोग्राफी, शॉर्ट कहानी आप लोग कह सकते हैं pinarayi vijayan साहब की है। तो ये मुख्यमंत्रियों की श्रृंखला चल रही है, इसमें हम लोग एक एक राज्य के मुख्यमंत्री के बारे में बात करते रहेंगे। किसी और के बारे में जानने की दिलचस्पी है तो उसका नाम आप लोग बता सकते हैं।